विनोद जी, OBC के चेहरे को यहाँ भी लाया गया और कांग्रेस OBC कार्ड खेल भी रही है, इसे कार्ड कहूँ या ठीक है सोशल जस्टिस का नाम इसे दिया जाता है। पहली बार कांग्रेस OBC के अम्ब्रेला के तले है, लेकिन 14 और 19 हमें नहीं भूलना चाहिए, मात्र 15 फीसदी वोट बैंक है OBC का कांग्रेस के खाते में। तो सबसे पहले तो ये कि भाई OBC का ये जो नैरेटिव कांग्रेस ने चलाया, इसका लिटमस टेस्ट हो गया इन तीनों विधानसभा चुनावों में, ये बाकी है 2024 में।
नहीं देखिए, कोई एक चुनाव किसी मुद्दे का लिटमस टेस्ट नहीं होता है। मैं बार बार इस बात को कहता हूँ कि 370 और, और ये ट्रिपल तलाक, कॉमन सिविल कोड, ये जनसंघ के ज़माने से जो है भारतीय जनता पार्टी के एजेंडे में हर चुनाव में आते रहे और भारतीय जनता पार्टी चुनाव हारती रही, लेकिन उसके बावजूद उसने मुद्दा नहीं छोड़ा। और अब और राम मंदिर उन्नीस सौ अट्ठासी में उसने अपने एजेंडे में लिया और उसके बाद नब्बे के चुनाव में जो है उसकी अट्ठासी सीटें आई। इक्यानवे में जब जब बाबरी मस्जिद गिरी उसके बाद उत्तर प्रदेश में चुनाव हार गई भारतीय जनता party, Mulayam Singh chief minister बन गए तिरानवे में, तो मुद्दा तो नहीं छोड़ा उसने और उस मुद्दे का उसको फायदा लॉन्ग टर्म में मिला। तो ये मुद्दा जो जाति जनगणना का और OBC कार्ड जो कांग्रेस पार्टी ने लिया है, कांग्रेस पार्टी की लीडरशिप ने लिया है, कांग्रेस पार्टी की जो रैंक एंड फाइल है अभी भी इस मुद्दे को आज साथ नहीं कर पा रही, क्योंकि ज़्यादातर उसकी रैंक एंड फाइल, भले उसका वोट ना हो, लेकिन पूरे उत्तर भारत में जहां भी उसकी रैंक एंड फाइल है उसमें अपर कास्ट आज भी सबसे ज़्यादा है। तो उसकी प्रॉब्लम ये है कि उसको दिक्कत ये आ रही है, इसलिए इस मुद्दे को नीचे तक ले जाना पड़ेगा। लीडरशिप की जिम्मेदारी है। जीतू पटवारी की बात जैसे हम लोग अगर करें तो जीतू पटवारी के अंदर दो क्वालिटीज़ हैं। पहली बात है कि उम्र उनके साथ है, मतलब शायद कितने साल के हैं, पचपन पचास साल के हैं, तो उम्र उनके साथ है, एग्रेसिव हैं, किसान आंदोलन में सक्रिय रहे हैं और जो अभी आपने खुद कहा कि जिस तरह शिवराज सिंह चौहान की सरकार के खिलाफ जो उनकी आक्रोश जनाक्रोश यात्राएं निकली बड़ी सफल रही, तो इससे मालूम होता है कि वो एक फायर ब्रांड एक नेता हैं।
पचास, फिफ्टी इयर्स
और चुनाव हार गए अलग बात है, चुनाव हारे उसकी उसकी मीमांसा खुद करेंगे, उसके पीछे भीतर घात कितना हुआ और कितना बाहर घात हुआ वो अलग बात है, लेकिन वो एक आक्रामक नेता है, इसमें कोई दो राय नहीं। और संयोग से वो OBC भी हैं, चूंकि भारतीय जनता पार्टी ने मोहन यादव को एक OBC शिवराज सिंह चौहान को हटा करके एक मोहन यादव वो भी OBC उनको बनाया है। अब या, हमेशा भाजपा की एक रणनीति रही है उत्तर प्रदेश में, बिहार में, कि उसने यादवों के खिलाफ गैर यादवों को इकट्ठा किया OBC में, और मध्य प्रदेश में उसने यादव को अपना नेता बना लिया। तो जो गैर यादव OBC हैं, क्या कांग्रेस उनको अपने साथ जोड़ पाएगी? क्योंकि शिवराज सिंह को हटाए जाने के बाद जो उनका समुदाय किरार समुदाय है या और गैर यादव OBC हैं, क्या अगर उनके अंदर किसी तरह की तकलीफ है या उसको उस राजनीतिक रूप से कांग्रेस पार्टी और जीतू पटवारी अपने साथ ले सकते हैं? अगर ये ले सकने में कामयाब हुए तो निश्चित रूप से कुछ कांग्रेस का फायदा 2024 में भी करा सकते हैं। देखिए 2024 में कांग्रेस के पास लक्ष्य बड़ा नहीं है, लक्ष्य BJP के पास बड़ा है। उनतीस सीटों में अट्ठाईस सीटें उसकी थी, उसको उनतीस उनतीस या अट्ठाईस रिटेन करनी है।
रिटेन करना है कम से कम। हाँ हाँ,
कांग्रेस अगर पांच भी जीत ले तो उस वो उस, उस, उसकी कामयाबी मानी जाएगी दो हज़ार दो हज़ार चौबीस में मध्य प्रदेश में। तो इसलिए जीतू पटवारी और उमंग सिंघार उमंग सिंघार ट्राइबल नेता हैं जब अड़तीस साल के हैं हाँ उनचास साल के और उनके जमुना देवी के भतीजे हैं उनके पास एक लेगेसी है ट्राइबल पॉलिटिक्स की।
अड़तीस साल के हैं मात्र, उनचास साल के। हम्म।
अगर ये दोनों मिल करके और जैसा कि आशुतोष कह रहे हैं सबको साथ लेकर के सबको साथ लेने का मतलब जो हेमंत कटारे उपनेता बने हैं वो ब्राह्मण हैं उनको साथ लेके सभी समाजों को जोड़ने की कोशिश करें। और मेहनत तो करनी पड़ेगी लेकिन पहला टेस्ट इनका LokSabha CHUNAV में ही होगा।
लेकिन विनोद जी, इन तीनों राज्यों के चुनावों के बाद, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के बाद, हालाँकि एक एक सच्चाई ये भी है, जैसे आशुतोष भी कई बार जिक्र करते हैं इसका, कि कांग्रेस के पास 40 फीसदी का वोट शेयर रहा है। राजस्थान में शायद उनतालीस है, छत्तीसगढ़ में बयालीस है और इसी के एवरेज 40 फीसदी मान लीजिए।
एवरेज चालीस फ़ीसदी वोट।
तो ये जो 40 फीसदी का वोट शेयर है, इससे क्या बहुत उत्साहित हो जाने की जरूरत है, क्योंकि ये सीट में कन्वर्ट नहीं हुआ?
इससे उत्साहित होने की ज़रूरत नहीं है इसको संभालना और इसमें जोड़ने की ज़रूरत है। क्योंकि देखिए विधानसभा चुनाव में एक कुछ प्रतिशत वोट ऐसा भी होता है जो संजय जी बताएँगे बेहतर तरीके से जो ये कहता है कि विधानसभा में तो हम कांग्रेस को वोट दे रहे हैं लेकिन लोकसभा में मोदी जी को वोट देंगे।
मोदी जी को देंगे।
तो जिसने मोदी जी को वोट विधानसभा में दिया है मतलब BJP को वो तो BJP के साथ लोकसभा में भी रहेगा ऐसा हम लोग सब मान रहे हैं या मानते हैं। और जो विधानसभा में कांग्रेस को दिया है और क्या लोकसभा में जाएगा एक तो उसको रोकने की चुनौती है। और दूसरा जो BJP का वोट वोट है जो BJP ने तमाम सारे गैर भाजपा दलों से कांग्रेस से वोट उसे नहीं लिया जाता उसे वोट किसका लिया? समाजवादी पार्टी का बीएसपी का और तमाम दलों का छोटे छोटे दलों का। वो जो उसने पूंजी इकट्ठा की है और सैंतालीस परसेंट के आसपास उसका वोट बढ़ाया जाकर पहुँचा है सैंतालीस अड़तालीस पर जो भी पहुँचा है उसमें कांग्रेस कितनी सेंध लगा पाएगी अपना वोट संभालते हुए? चुनौती ये है इससे बहुत उत्साहित होने की ज़रूरत नहीं है कि हम 40 परसेंट पे हैं हम नाचने लगे पटाखे छोड़ने लगे 40 परसेंट पर अरे 40 परसेंट से आप जीतोगे नहीं। आपको 40 परसेंट को 45 परसेंट करना पड़ेगा छियालीस परसेंट करना पड़ेगा। तब आप लोकसभा में आपको लगेगा कि पाँच सीटें छह सीटें सात सीटें आपको निकाल सकते हो। तो इसलिए ये चुनौती इनके सामने है जो यंग आर्ट जो, जो इनको दिया गया जनरेशनल शिफ्ट जिसको आप कह रही हैं कि नहीं नहीं आशु आशु कर रहे हैं BJP के संदर्भ में साठ साल वाले हैं ना ये तो पचास साल वाले हैं ना।
हाँ, नहीं, उसे आशु मना कर रहे हैं, जनरेशनल शिफ्ट नहीं है। हम्म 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 अच्छा, कांग्रेस का जनरेशनल शिफ्ट है, लेकिन कांग्रेस ने भी चरणदास महंत को जो जिम्मेदारी सौंपी वो 69 उनहत्तर साल के,
कांग्रेस वाले पचास साल वाले हैं ना तो इसलिए आप जनरेशन शिफ्ट क्योंकि नहीं हम मध्य प्रदेश के हम मध्य प्रदेश संदर्भ में अगर बात करें तो मध्य प्रदेश संदर्भ में चूँकि बहत्तर तिहत्तर साल के दिग्विजय सिंह सतहत्तर साल के कमलनाथ उसके बाद अगर पचास साल के जीतू पटवारी और उनचास साल के अगर उमंग सिंघार और हेमंत कटारे और भी कम उम्र के हैं अगर इनको दिया गया तो ये जनरेशन शिफ्ट माना जाएगा।
तो ये जनरेशनल शिफ्ट है।
मुझे लगता है कि मध्य प्रदेश को और मध्य प्रदेश की कांग्रेस को अब कमलनाथ और दिग्विजय सिंह के नेतृत्व से निकलने की ज़रूरत है निकालने की ज़रूरत है और शायद कांग्रेस में RAHUL GANDHI ने ये कदम इसीलिए उठाया है। अब ज़िम्मेदारी इनकी है जिनको बनाया गया है कि ये परफॉर्म करें।
और